वेलकम बैक गाइस टू मैं नियू वीडियो तो गैस अगर आपके पास रियल्मी 9 प्रो 5G है तो आपके लिए यहाँ पर एक गुड नियूज है रियल्मी 9 प्रो 5G के लिए जो एंड्रोइड 13 की अर्ली अक्सेस की अप्लिकेशन है वो ओपन हो चुकी है तो अगर आप भी इसको इंस्टॉल करके एक्सपिरियंस करना चाहते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं तो दोस्तों आज के सुड़ों में आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसके अप्लाई कर सकते हैं किन पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है और अगर आप को खोश करना पड़ सकता है शाथ ही बात करेंगे स्टेबल अपडेट की बारे में भी किसका स्टेबल अपडेट जो है वह तक आपको देखने के लिए मिल सकता है तो गाइस वीडियो को कम्प्लीट देखिएगा वीडियो चले लगे तो लाइक कर दीजिएगा चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिएगा जैलीगा जितार वेस्टिंग अने मोर टाइम लेट्स के स्टार आईस में जाना यहां पर आपको डिट वाले जगे पर खोande कैश करना है इसके बाद आपकाूआर वर्जन है देखने करना है इसमें की आपको आरली एकसेस दिखा हुआ दिखाई देगा आपको सिंपल ही क्या करना है कि आपको इस अर्ली एक्सेस के उपर यहाँ पर क्लिक करना है तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा जिसमें आपको एक अप्लिकेशन नोटीस जो है वो देखने के बाद थोड़ी दिर बाद ही जो यहाँ पर अप्लाई नाओ का ऑप्शन है वो आपको एनेबल मिल जाएगा आपको इस अप्लाई नाओ पेज जो है क्लिक करना है तो आपके सामने किस तरीके का पेज ओपन होगा जिसमें कि आपको यहाँ पर अपना मोबाईल नंबर या फिर एमेल आईडी दोनों में से कुछ भी एक चीज़ डालनी है यहां पर आपको कुछ इस तरीके का जो मैसज़ होगा यहां पर अंदर रिवीव का अब जैसे ही आपकी जो अप्लिकेशन है वो हमेई यहां पर रिव्यू करेगा और रिवु करने के और अगर वो आपकी application को approve कर देता है तो आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर message दिखाई देगा और इसके बाद ही आपको update है वो आपके phone में देखने के लिए मिल पाएगा तो guys अब गर बात करें कि किन points को आपको ध्यान में रखना है आपको उनको latest version पर update कर लेना चाहिए Google Play Store से इसके बाद जो next point है वो यह है कि यह एक early access का update है तो यहाँ पर आपके phone में काफी unpredictable impact पढ़ सकता है जिससे कि आपके phone में जैसे आप daily use कर रहे थे उसमें आपको problems देखने के लिए मिल सकती है इसके बाद जो point है वो यह है कि आपके phone में कम से कम 10 GB का जो space है वो available होना चाहिए otherwise यह जो update है वो fail यहाँ पर हो सकता है तो इन points को दूस्तों आपको ध्यान में रखना है तो guys अगर बात करें इसके stable update के बारे में तो अभी यहाँ पर early access के application के बाद यहाँ पर open beta की application आपको देखने के मिलेगी जिसमें आपको कम से कम एक महीने का समय जो है वो लग सकता है और उसके बाद फिर एक से डेड़ महीने का समय आपको लगेगा stable update को देखने में याने की अब इसे हम बात करें तो लगबख तीन महीने का आसपास का जो समय है वो लग सकता है stable update आने में हाला कि यह completely depend करता है realme पर कि वो कितनी जल्दी box को fix करके इसके stable update को release करें तो यह जो time है वो fix नहीं हो सकता है यहाँ पर वो totally depend करेगा realme के उपर तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही था मिलते हैं वे किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबा एंड टेक क्यार